चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata Bhadauria IndianYouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप नकसीर का घरेलू इलाज कैसे कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों, गर्मियों में चिलचिलाती धूप और गर्मी में कुछ लोगों को नाक से खून बहने की शिकायत होती है। नाक से खून आने की शिकायत को नकसीर कहते हैं। गर्मी में अक्सर नकसीर की परेशानी होती है। कुछ लोगों को गर्म चीज़ें खाने से भी नकसीर आती है। बार बार नाक से खून आना या नकसीर बहना ठीक नहीं होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इस वीडियो में आपको नकसीर में परहेज भी बताऊंगी और आपको एक घरेलू नुस्खा भी बताऊंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। तो सबसे पहले हमें एक बाउल में दही लेना है। दही आप घर में जमा लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अदरवाइज़ अगर नहीं जमा सकते तो आप मार्केट का भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप चार पाँच चम्मच दही ले लें इस तरीके से। और अब इस दही का आपको करेंगे करेंगे क्या, यानी करना क्या है, आप इस दही को थोड़ा सा मथानी से फेंट लें। आप चाहे मथानी से इसको चला दें या आप ऐसे ही चम्मच से चला दें, और या आप थोड़ा सा मिक्सी में इसको दही को डाल करके उसमें थोड़ा सा आप पानी डाल दें और थोड़ा सा एक दो बार ग्राइंड कर दें। बिल्कुल हल्का सा आपको ग्राइंड करना है इस दही को, और इसका क्रीम यानी विद क्रीम वाला छाछ तैयार करना है आपको। आप इसमें से क्रीम बिल्कुल ना निकालें, इस टाइप से आप छाछ तैयार कर लें। और इसको आपको कैसे लेना है मैं आगे वीडियो में बताऊंगी, आप पूरा वीडियो देखिएगा। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि नाक फूटने की समस्या ज़्यादातर होती है, बच्चों को भी होती है, बड़ों को भी होती है, तो उनको भी फ़ायदा मिले। तो दोस्तों, इस टाइप से आप इसका मट्ठा टाइप का तैयार कर लें आप इसको विद क्रीम का। और फिर इसके बाद में हम इस मट्ठे में थोड़ी सी हम चीनी मिलाएंगे, हल्की सी, बिल्कुल आधा चम्मच आप चीनी इसमें डाल दें, ताकि इसको आप जब इसका सेवन करेंगे तो आसानी से आप पी सकें इसको। किसी किसी को दही पसंद नहीं होता है, तो टेस्ट के लिए थोड़ा सा बस इसमें चीनी डाल करके आप इसको पी जाएं। तो फिर आप देखेंगे, आप करीबन इसका 10 से लेके 15 दिन तक इस मट्ठे का सेवन करें तो आप खुद देखेंगे आपकी जो नकसीर है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। जो नाक से ब्लड आता है, नाक से ब्लड बहता है, वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। और आप इस मट्ठे को यानी इस छाछ को आप सुबह बिल्कुल खाली पेट लेंगे, निराहार आपको इस मट्ठे का सेवन करना है 10-15 दिन।
तो आपको जब आप इसका सेवन करेंगे तो फिर आप जो नकसीर की शिकायत है, जो नाक फूटने की शिकायत है, उससे आप बिल्कुल फुल छुटकारा पा लेंगे दोस्तों और आपको कभी भी नकसीर नहीं होगी। अब दोस्तों आप क्या करेंगे, अगर किसी बच्चे को दे रही हैं दही, ये छाछ बच्चे को दे रही है, तो उसको मात्र आप आधा कप दीजिए दही, तो आधे कप से उसको भी पंद्रह दिन तक पिलाइए तो बच्चे की भी नक, नाक से ब्लड आना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इस होम रेमेडी का यूज कीजिए दोस्तों। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन मिलेगा प्लीज़ आप उसे जरूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। अब दोस्तों जब आप ये उपाय करें तो आप इसमें गर्म चीज़ें ना खाएं, ज़्यादा मिर्च मसाले वाली चीज़ें ना लें और ज़्यादा मीठा तला भुना ये सब कुछ चीज़ों से आप परहेज करें। तो आप इस, इस होम रेमेडी को आप यूज कर लेंगे दस पंद्रह दिन तो आपकी जो न-, नकसीर है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी और दोबारा आपको ये बीमारी नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।